Hello friends, welcome to Edu Hub. Edu Hub online classes में आपका स्वागत है फ्रेंड्स। आज हम स्टार्ट करेंगे कुंभा के पुत्र रायमल के ऊपर डिस्कस करेंगे, फिर हम रायमल के पुत्र राणा सांगा के ऊपर डिस्कस करेंगे। दोस्तों राजस्थान हिस्ट्री हम, हम हमने स्टार्ट कर रखी है। ये राजस्थान हिस्ट्री की क्लास आपके स्टेनोग्राफर, पटवार, रीट, ग्राम सेवक और अभी जो विद्युत विभाग में वैकेंसी आने वाली है, इन सब के लिए बहुत उपयोगी क्लास होगी। दोस्तों इस क्लास को जरूर अटेंड करें। डेली 9 बजे, रात को 9 बजे क्लास लगती है दोस्तों। अभी मैं केवल एक ही क्लास लगा पा रहा हूं। इस संडे को मैं एक कंप्यूटर की महामैराथन क्लास लगा दूंगा दोस्तों, जो आपके अभी जो 19 सितंबर को, अ, लाइब्रेरियन का एग्जाम होगा उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो मेरी रिक्वेस्ट है आप वो वीडियो भी जरूर देखिएगा दोस्तों। स्टार्ट करते हैं। पहला कुंभा। हमने राणा कुंभा के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ लिया था। राणा कुंभा की जो मृत्यु है वो र-, उनके पुत्र उदा के द्वारा किया गया। उनके दो पुत्र थे, एक था उदा, दूसरा था रायमल। उदा के द्वारा, अ, राणा कुंभा की मृत्यु, की मृत्यु की गई। उसके बाद उदा को मेवाड़ का पित्तहंता कहा गया और मेवाड़ से उसको निष्कासित कर दिया। ठीक है, उसके बाद जो कुंभा का पुत्र था रायमल, उसको मेवाड़ का शासक बनाया गया। कुंभा का शासनकाल है 1471 से 1509 तक, 1471 से पंद्रह, फिफ्टीन, अ, नाइन तक। ठीक है, इन्होंने क्या किया, एकलिंगनाथ जी के मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया। एकलिंगनाथ जी का मंदिर नागदा में है, कैलाशपुरी गांव नागदा के अंदर। कैल-, ना-, एकलिंगनाथ जी के मंदिर का निर्माण कालभोज या बप्पा रावल द्वारा कराया गया था। कालभोज को ही मेवाड़ वंश का, अ, संस्थापक माना जाता है। ठीक है, अगर आपसे रियल संस्थापक की बात करें तो कालभोज को, वरना गुहिल द्वारा जो है, अ, मेवाड़ वंश की स्थापना की गई थी। और, अ, एकलिंग, अ, कालभोज जी ने क्या किया था, नागदा को अपनी राजधानी बनाया था और वहीं पे एकलिंगनाथ जी का मंदिर बनाया था। रायमल की पत्नी या महारानी कौन थी? सिंगारी देवी। ठीक है, रायमल और सिंगारी देवी। रायमल ने क्या किया था, एकलिंगनाथ जी के मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया था। ठीक है, आगे देखो, महाराणा रायमल के पुत्र पुत्री कौन कौन है? देखो, महाराणा रायमल के पुत्र हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और सांगा। चार पुत्र है। कौन कौन? पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और राणा सांगा। और एक पुत्री है आनंदीबाई। कौन है? आनंदीबाई। आनंदीबाई का विवाह सिरोही के शासक जगमाल देवड़ा के साथ हुआ। किसके साथ हुआ? आनंदीबाई जो रायमल की पुत्री है, इनका विवाह जगमाल देवड़ा, सिरोही के जो शासक है जगमाल देवड़ा, उनके साथ इसका विवाह हो गया। और रायमल के चार पुत्र हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और राणा सांगा। पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और राणा सांगा। आगे देखो, पृथ्वीराज ने सांगा की आंख फोड़ दी थी। पृथ्वीराज सिसोदिया क्या थे? ज्येष्ठ पुत्र थे, रायमल के ज्येष्ठ पुत्र थे। लेकिन क्या हुआ कि ये इन इन चारों में ये लड़ाई हुई कि कौन जो है नेक्स्ट ये उत्तराधिकारी बनेगा। तो ये चारों डिसाइड नहीं कर पा रहे थे। फिर ये एक जो कहते हैं ना भविष्यवाणी जो करते हैं, उनके पास गए, उनको इन्होंने अपना हाथ दिखाया और ये पूछा कि हम में से राजयोग किसके हाथ में है। तो उन्होंने कहा कि राजयोग जो है वो केवल राणा सांगा के हाथ में है। ये सुनते ही पृथ्वीराज सिसोदिया को गुस्सा आ गया। उन्होंने गुस्से में अपने ही छोटे भाई राणा सांगा की आंख फोड़ दी। आपको ये सुनकर बहुत गर्व होगा दोस्तों, राणा सांगा जो थे उनके शरीर में टोटल 80 घाव मिले हैं, 80 घाव, और उनके बावजूद भी वो युद्ध करते रहे, वो कभी भी डरे नहीं। ठीक है, तो पहला घाव जो इनको मिला था वो अपने ही ज्येष्ठ भाई पृथ्वीराज सिसोदिया के द्वारा मिला था दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। और इन्हीं पृथ्वीराज सिसोदिया की जो पत्नी थी उनका नाम था ताराबाई। क्या नाम था? ताराबाई। और पृथ्वीराज सिसोदिया ने अपनी पत्नी ताराबाई की स्मृति में अजय मेरू दुर्ग, जो कि अजमेर में है, उसका पूर्ण निर्माण कराया था। और पूर्ण निर्माण कराने के बाद अजय मेरू दुर्ग का नाम बदलकर इन्होंने तारागढ़ दुर्ग रख दिया था। ठीक है, ये चीज भी ध्यान रखो। ये पृथ्वीराज सिसोदिया कौन है? रायमल के पुत्र। रायमल कौन है? महाराणा कुंभा के पुत्र। और इसी पृथ्वीराज सिसोदिया को उड़ना राजकुमार के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने अपनी पत्नी ताराबाई की स्मृति में जो अजय मेरू दुर्ग अजमेर में है उसके चारों ओर परकोटे और उस दुर्ग का पूर्ण निर्माण कराया था।
ठीक है, इसके बाद दुर्ग का नाम तारागढ़ रखा गया और इसको तारागढ़ दुर्ग से जाना जाता है। ये क्वेश्चंस बहुत ही ज्यादा बार पूछा जाता है दोस्तों, तारागढ़ दुर्ग कहाँ कहाँ पे है? तो एक है बूंदी के अंदर, बूंदी का तारागढ़ किला, और दूसरा जो है अजय मेरू दुर्ग, जिसको पृथ्वीराज सिसोदिया, जो कि उड़ना राजकुमार के नाम से प्रसिद्ध थे, इन्होंने इस दुर्ग का नाम तारागढ़ रखा। बताओ दोस्तों, कोई भी कंफ्यूजन है तो आपको एकदम क्लियर करके पढ़ाऊंगा, आपको सारी चीजें क्लियर होनी ही चाहिए इस क्लास के अंदर। आगे चलो, पृथ्वीराज सिसोदिया को उड़ना राजकुमार कहा गया। पृथ्वीराज सिसोदिया को उड़ना राजकुमार कहा गया। ठीक है, पृथ्वीराज सिसोदिया को जहर किसने दिया? जगमाल देवड़ा ने दिया। जो इनके बहनोई थे उन्होंने इनको जहर दे दिया, जगमाल देवड़ा ने। ठीक है, पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी कुंभलगढ़ में है। उड़ना राजकुमार की छतरी कहाँ है? तो आप बोलोगे कुंभलगढ़ में है। तो मैं आपको एक बार और रिव्यू करा देता हूं। देखो, कुंभा का पुत्र है रायमल। रायमल का जो शासनकाल है 1471 से लेकर 1509 तक। रायमल ने एकलिंगनाथ जी के मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया था। रायमल ने क्या किया? एकलिंगनाथ जी के मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया। एकलिंगनाथ जी का मंदिर कैलाशपुरी गांव नागदा के अंदर स्थित है। महार, महाराणा रायमल के चार पुत्र और एक पुत्री है। चार पुत्र कौन कौन से? पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और राणा सांगा। इनकी पुत्री का नाम है आनंदीबाई और पुत्री का विवाह जगमाल देवड़ा, सिरोही के शासक जगमाल देवड़ा के साथ इनका विवाह हुआ। पृथ्वीराज सिसोदिया जो कि उड़ना राजकुमार के नाम से प्रसिद्ध थे, क्योंकि ये बहुत तेज धावक थे दोस्तों, तो इन्होंने क्या किया, राणा सांगा की एक आंख फोड़ दी। अपने ही छोटे भाई राणा सांगा की इन्होंने एक आंख फोड़ दी। अब क्यों फोड़ी, उसका रीजन देखो। ये चारों पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह और जयदेव एंड राणा सांगा चारों एक संत के पास गए जो कि भविष्यवाणी बताते हैं। उन्होंने कहा था कि जो राजयोग है केवल राणा सांगा के हाथ में लिखा हुआ है। इसलिए पृथ्वीराज सिसोदिया को गुस्सा आ गया, क्योंकि वो ज्येष्ठ पुत्र थे रायमल के और उनका उत्तराधिकारी होने का अधिकार सबसे ज्यादा था। लेकिन जब उनके हाथ में राजयोग नहीं है तो उन्होंने गुस्से में राणा सांगा की एक आंख फोड़ दी और राणा सांगा यहां से भागकर अजमेर के जंगलों में चले गए थे।
अपने भाई के डर से उन्होंने मेवाड़ छोड़ दिया और अजमेर के जंगलों में निवास करने लगे। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ कि जो आ, ये थे पृथ्वीराज पृथ्वीराज सिसोदिया, इन्होंने इनकी पत्नी का नाम था ताराबाई। इन्होंने अपनी पत्नी की स्मृति में अजमेर में जो अजय मेरू दुर्ग है उस दुर्ग का परकोटा और उस दुर्ग की मरम्मत कराई थी। जब इन्होंने उस दुर्ग की मरम्मत कराई तो इन्होंने अपनी पत्नी ताराबाई के नाम पर इस दुर्ग का नाम तारागढ़ रख दिया। ठीक है, आगे चलो। पृथ्वीराज सिसोदिया को उड़ना राजकुमार के नाम से जाना जाता है। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि उड़ना राजकुमार को जहर किसने दिया, तो इनके खुद के बहनोई कौन थे? जगमाल देवड़ा, सिरोही के शासक, इन्होंने ही पृथ्वीराज सिसोदिया को जहर दे दिया था। पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी कहाँ पे है? कुंभलगढ़ में है दोस्तों। इन्हें उड़ना राजकुमार कहा जाता है। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि उड़ना राजकुमार की छतरी कहाँ है, तो आप बोलेंगे उड़ना राजकुमार की छतरी कुंभलगढ़ दुर्ग में है। बताओ कोई कोई कंफ्यूजन है तो आपको दोस्तों सारी चीजें एकदम क्लियर करा दी है मैंने। अब हम आते हैं राणा सांगा पे। राणा सांगा एक बहुत इंपॉर्टेंट शासक है। थोड़ा बड़ा होगा लेक्चर, लेकिन आपको ध्यान से सुनना है, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। देखो, ज्यादातर क्वेश्चंस महाराणा कुंभा और सांगा से बनते हैं, लेकिन हमें पूरा हिस्ट्री पढ़ना बहुत जरूरी है, तभी हमें चीजें समझ में आएगी दोस्तों। चलो, राणा सांगा का ही नाम था संग्राम सिंह। इन्हें राणा सांगा या संग्राम सिंह के नाम से जाना जाता है। इनका शासनकाल 1509 से लेकर 1528 तक, 1509 से लेकर 1528 तक। इनका जन्म 12 अप्रैल 1482 के अंदर हुआ था। जन्म कब हुआ? 12 अप्रैल 1482 में। आरंभ में पृथ्वीराज सिसोदिया के डर से अजमेर के जंगलों में निवास किया। ठीक है, पहली चीज ये ध्यान रखो कि जो राणा सांगा थे, इनकी एक आंख इनके ज्येष्ठ भाई पृथ्वीराज सिसोदिया द्वारा फोड़ दी गई थी। तब से इन्होंने है मेवाड़ का त्याग किया और अजमेर के जंगलों में रहने लगे। ठीक है, इनका संरक्षक किसने किया, इनकी इनकी देखभाल किसने की अजमेर के जंगलों में? करमचंद पवार ने की थी। ठीक है, करमचंद पवार ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने इनको संरक्षण दिया था, इनकी देखभाल की थी, इसलिए ही राणा सांगा ने इनको रावल की उपाधि दी थी। किसकी? रावल की। किसको? करमचंद पवार को।
समझ में आया दोस्तों क्या बताया मैंने आपको कि राणा सांगा का नाम ही है संग्राम सिंह। इनका शासनकाल 1509 से लेकर 1528 तक, जन्म 12 अप्रैल 1481 के अंदर। आरंभ में पृथ्वीराज सिसोदिया से डर गए थे क्योंकि उन्होंने इनकी एक आंख फोड़ दी थी, तो इन्होंने मेवाड़ का त्याग किया और अजमेर के जंगलों में निवास करने लगे। जब ये अजमेर के जंगलों में निवास कर रहे थे तो इनका संरक्षण करमचंद पवार द्वारा किया गया। जब ये शासक बने कौन? राणा सांगा, तब इन्होंने करमचंद पवार को रावल की उपाधि दी थी। किसकी? रावल की। देखो आगे कर्नल जेम्स टोड का एक स्टेटमेंट है, एक कथन है। कर्नल जेम्स टोड ने सांगा को एक भग्न अंश की संज्ञा दी है। ठीक है, एक भग्न अंश की संज्ञा दी है। किसने? कर्नल जेम्स टोड ने। ये चीज ध्यान रखना कि मतलब एक पूरा सैनिकों का अंश है ये, राणा सांगा अकेले एक पूरे सैनिकों का अंश है। सोचो इतनी बड़ी बात। कर्नल जेम्स टोड ने राणा को एक भग्न अंश की संज्ञा दी है। उपाधि क्या थी राणा सांगा के पास? हिंदू पति की उपाधि इतिहासकारों द्वारा दिया गया। किसकी? हिंदू पति की। अब हम सैनिक अभियान के बारे में बात करेंगे सांगा का। तो सांगा ने मालवा विजय किया, महमूद खिलजी के साथ युद्ध किया और उन पे विजय प्राप्त किया। गुजरात विजय हुआ, मुजफ्फर शाह से इन्होंने गुजरात के ऊपर विजय प्राप्त किया। फिर हुआ गागरोन युद्ध या झालावाड़ झालावाड़ युद्ध। इसमें क्या हुआ, महमूद खिलजी और मोहम्मद शाह दोनों ने साथ में आक्रमण किया, लेकिन विजय कौन हुआ? राणा सांगा। फिर इन्होंने इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध किया, खातौली का युद्ध और बाड़ी का युद्ध किया 1517 के अंदर और 1518 के अंदर। फिर इन्होंने बाबर के साथ युद्ध किया, बयाना का युद्ध और खानवा का युद्ध। ठीक है, बयाना का युद्ध हुआ था 1527 के अंदर और खानवा का युद्ध भी हुआ था 1527 के अंदर। तो इनके सैनिक अभियान कौन कौन से हैं? मालवा पे इन्होंने विजय प्राप्त किया, मालवा का युद्ध महमूद खिलजी के साथ, गुजरात पर विजय मुजफ्फर शाह के साथ। फिर इन दोनों ने, महमूद खिलजी और मुजफ्फर शाह दोनों ने गागरोन का युद्ध, गागरोन में युद्ध किया राणा सांगा के साथ और विजय कौन हुआ? राणा सांगा। फिर हुआ इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध। इब्राहिम लोदी के साथ पहला युद्ध हुआ खातौली का युद्ध 1517 के अंदर, दूसरा हुआ बाड़ी का युद्ध वो 1518 के अंदर। फिर हुआ बाबर के साथ युद्ध, बयाना का युद्ध 1527 के अंदर और बाद में हुआ खानवा का युद्ध 1527 में।
अब हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। गुजरात विजय, गागरोन झालावाड़ का युद्ध 1519 के अंदर। गागरोन झालावाड़ का युद्ध कब हुआ? 1519 के अंदर। राणा सांगा की विजय हुई इसके अंदर। ईडर राज्य विवाद का मुख्य कारण था। ईडर राज्य जो था यहाँ पे वो ही इस युद्ध के जो है विवाद का मुख्य कारण था। शासक बना, ईडर राज्य का शासक किसे बनाया गया? रायमल को बनाया गया और राणा सांगा की यहाँ पे विजय हुई। बस आपको ये चीजें ध्यान रखना है, पूरा detail main डिस्कस नहीं करना है, केवल इतना सा ध्यान रखो। गुजरात विजय के अंदर किसकी विजय हुई? राणा सांगा की विजय हुई। इसका विवाद का मुख्य कारण था ईडर राज्य जो है गुजरात विजय का मुख्य कारण था। गुजरात में जो युद्ध हुआ था उसका ये मुख्य कारण था। और इसके शासक कौन बनाए गए? रायमल को इसका शासक बनाया गया। ठीक है, मालवा और गुजरात की संयुक्त सेना ने गागरोन दुर्ग पर आक्रमण किया था और राणा सांगा ने पराजित किया। क्या किया था? मालवा और गुजरात की संयुक्त सेना, मालवा और गुजरात की दोनों सेना ने मिलकर गागरोन का जो दुर्ग है झालावाड़ में, जो कि एक जल दुर्ग की श्रेणी में आता है, काली सिंध और आहू नदी के किनारे पे स्थित है दोस्तों, यहाँ पर युद्ध किया था, लेकिन राणा सांगा ने इन दोनों को पराजित किया। दूसरा युद्ध आता है इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के मध्य। यहाँ पे है ये खातोली का युद्ध। कब हुआ? 1517 के अंदर हुआ। खातोली एक बूंदी रियासत में आती थी, लेकिन स्वतंत्रता के पश्चात अब यह कोटा रियासत में आती है। इसमें विजय कौन हुआ? इसमें राणा सांगा की का विजय के राणा सांगा विजय हुए। कौन से? खातोली के युद्ध में। खातोली का युद्ध इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के मध्य 1517 में लड़ा गया। खातोली जगह जो है पहले बूंदी का एक रियासत थी, लेकिन यह स्वतंत्रता के बाद ये कोटा रियासत में आ गई है। कौन सा? खातोली जगह जो है अब कोटा रियासत में है। इसमें विजय कौन हुआ? राणा सांगा इसमें विजय हुए। दोस्तों बताओ कोई कंफ्यूजन आपको? एकदम क्लियर है। आगे चले, धौलपुर का युद्ध या बाड़ी का युद्ध। धौलपुर का युद्ध या बाड़ी का युद्ध कब हुआ? 1518 में। विजय कौन हुआ? राणा सांगा हुआ। इब्राहिम लोदी और राणा सांगा की शक्ति से क्या हुआ? इब्राहिम लोदी जो है भयभीत हो गया, राणा सांगा की शक्ति से भयभीत हो गया था, इसलिए धौलपुर का युद्ध लड़ा गया और धौलपुर के युद्ध में विजय राणा सांगा की हुई।
बताओ, कोई कंफ्यूजन है दोस्तों तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो हम अभी बात कर रहे हैं दोस्तों राणा सांगा की। हमने अभी तक क्या-क्या देख लिया? राणा सांगा को संग्राम सिंह के नाम से भी जाना जाता है। 1509 से लेकर 1528 तक इनका शासनकाल रहा। आरंभ में पृथ्वीराज सिसोदिया से डरकर ये अजमेर के जंगलों में निवास कर रहे थे, क्योंकि पृथ्वीराज सिसोदिया ने इनकी एक आंख फोड़ दी थी। अजमेर के जंगलों में करमचंद पवार जो थे इनके संरक्षण बने। करमचंद पवार को राणा सांगा ने रावल की उपाधि दी थी जब वह शासक बन गए थे, जब वह राजा बन गए थे, ठीक है। कर्नल जेम्स टोड ने सांगा को एक भग्न अंश की संज्ञा दी है। राणा सांगा को हिंदू पति की उपाधि इतिहासकारों द्वारा दिया गया। सैनिक अभियान के अंदर पहला है मालवा पे विजय प्राप्त किया, महमूद खिलजी को हराया। उसके बाद गुजरात पर विजय, मुजफ्फर शाह को हराया। उसके बाद गागरोन दुर्ग हुआ, गागरोन में युद्ध हुआ। गागरोन युद्ध में महमूद खिलजी और मुजफ्फर शाह दोनों ने एक साथ राणा सांगा पर जो है आक्रमण किया, लेकिन यहाँ पे भी सांगा की विजय हुई। उसके बाद हुआ इब्राहिम लोदी के साथ युद्ध। इब्राहिम लोदी के साथ दो युद्ध हुए, खातौली का युद्ध और बाड़ी का युद्ध। फिर हुआ बाबर के साथ, बाबर के साथ हुआ बयाना का दुर्ग और खानवा का युद्ध, ठीक है। इनके युद्ध जरूर याद रखना दोस्तों, युद्ध, युद्ध में से क्वेश्चंस आते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है। आगे देखो, गुजरात विजय, गागरोन में झालावाड़, गागरोन झालावाड़ का युद्ध जो हुआ इसमें राणा सांगा की विजय हुई। विवाद का मुख्य कारण था ईडर राज्य, ईडर राज्य के शासक बनाए गए रायमल को। क्लियर है? आगे देखो, मालवा और गुजरात की संयुक्त सेना ने गागरोन में गागरोन दुर्ग पर आक्रमण किया और राणा सांगा ने राणा सांगा ने इन दोनों को पराजित किया दोस्तों। इब्राहिम लोदी वर्सेस राणा सांगा, ये हुआ खातौली का युद्ध 1517 के अंदर। खातौली जो है बूंदी रियासत में थी और उसके बाद यह स्वतंत्रता के पश्चात यह कोटा रियासत में आ गया खातौली, ठीक है। इसमें विजय किसकी हुई थी? राणा सांगा की विजय हुई थी। क्लियर है दोस्तों, कोई कंफ्यूजन? आगे चलो, धौलपुर का युद्ध या बाड़ी का युद्ध बोलते हैं इसको, 1518 में हुआ। इसमें विजय कौन प्राप्त हुआ? राणा सांगा का, इसमें राणा सांगा इसमें विजय हुए। इब्राहिम लोदी और राणा इब्राहिम लोदी क्या हुआ, राणा सांगा की शक्ति से भयभीत होने लगा। बाबर एवं सांगा।
बाबर वर्सेस राणा सांगा के मध्य कब कब युद्ध हुए? पहला हुआ बयाना का युद्ध 16 फरवरी 1527 में। कब हुआ? 16 फरवरी 1527 में। बाबर व राणा सांगा की सेना के मध्य युद्ध हुआ था, विजयी हुआ था राणा सांगा। देखो, जो बयाना का युद्ध था इसमें ना तो बाबर आया था और ना ही राणा सांगा आए थे। यहाँ पे केवल बाबर की सेना उपस्थित थी और राणा की सेना उपस्थित थी। इन दोनों के मध्य युद्ध हुआ था 16 फरवरी 1527 के मध्य, और जो विजय प्राप्त हुए थे वो हुए थे राणा सांगा, जो है विजय प्राप्त हुए थे। ठीक है, आगे चलो। खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इस चीज को ध्यान रखना। 17 मार्च 1527 में ये युद्ध हुआ था। कब? 17 मार्च 1527 में। रूपवास तहसील भरतपुर में गंभीरी नदी के किनारे पे स्थित है। देखो, खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 में रूपवास तहसील भरतपुर में। खानवा का युद्ध कब? 1527, 17 मार्च 1527, रूपवास तहसील भरतपुर। और ये रूपवास तहसील गंभीरी नदी के किनारे पे स्थित है। कहाँ पे? गंभीरी नदी के किनारे। राणा सांगा वर्सेस बाबर, इसका इसमें युद्ध हुआ था राणा सांगा और बाबर के मध्य। बाबर ने क्या क्या किया था यहाँ पे देखो, पहले हम बाबर की बात करेंगे, फिर राणा सांगा ने क्या क्या किया था उनकी भी बात करेंगे। ठीक है, बाबर ने क्या किया था? बाबर ने यहाँ पे तमगा कर हटा दिया था। एक तमगा कर लगता था वो जो केवल आ, उसको हटा दिया, मुसलमानों पर लगने वाला कर था, इसको हटा दिया। किसने? बाबर ने। और जिहाद या धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी। बाबर ने इसको जिहाद या धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी। हम बात कर रहे हैं दोस्तों खानवा के युद्ध के बारे में, जो कि रूपवास तहसील भरतपुर में गंभीरी नदी के किनारे पे स्थित है। यह राणा सांगा और बाबर के मध्य हुआ था। इसमें बाबर ने तमगा कर तमगा कर हटा दिया था, जो केवल मुसलमानों पर लगता था, उस कर को हटा दिया। और दूसरा क्या किया? जिहाद या धर्म युद्ध की संज्ञा दी। जिहाद या धर्म युद्ध की इन्होंने इसको संज्ञा दी। कहा कि ये हमारे धर्म के ऊपर है तो आपको युद्ध करना पड़ेगा। उसी तरफ राणा सांगा ने क्या किया? पाती परवन प्रथा स्टार्ट की। पाती परवन प्रथा में क्या होता है कि दूसरे राज्य के जो राजा महाराजा हैं वो राणा सांगा के लिए युद्ध करेंगे, नाम राणा सांगा का होगा, वो अपना आत्मसमर्पण करेंगे, वो अप, वो जो है राणा सांगा के लिए युद्ध करेंगे। ये होती है पाती परवन की प्रथा।
इसमें आमेर के पृथ्वीराज कछवा आए, मेड़ता के रतन सिंह आए, बिजोलिया के अशोक परमार आए, वागड़ के महारावल उदय सिंह आए, बीकानेर के कल्याण मल आए और मेड़ता से वीरम देव जी आए। ठीक है, ये पाती परवन की प्रथा में राणा सांगा का बहुत लोगों ने साथ दिया। आमेर से आए पृथ्वीराज कछवा, मेड़ता से आए रतन सिंह, बिजोलिया से आए अशोक परमार, उसके बाद वागड़ से आए महारावल उदय सिंह, बीकानेर से आए कल्याणमल और मेड़ता से आए वीरमदेव। क्लियर है दोस्तों? आगे चलो। विजयी कौन हुआ? इस युद्ध में विजयी हुआ था बाबर। कौन युद्ध, कौन विजयी हुआ था? बाबर। ठीक है, सांगा के हारने के कारण देखो, सांगा के पास सेना बहुत ज्यादा थी, फिर भी राणा सांगा इस युद्ध में हारा। उसके रीजन क्या क्या थे? बाबर का तोपखाना, बाबर के पास जो तोपखाना था वो राणा सांगा की सेना पर बहुत भारी पड़ा। बाबर के तीरंदाज, ठीक है, उसके बाद तुलु तुलुगुमा युद्ध पद्धति, बाबर की जिहाद की जो संज्ञा दी थी वो भी, और सहलदो तंवर का विश्वासघात। सहलद्रो तंवर जो थे वो राणा सांगा के साइड थे, लेकिन जैसे ही युद्ध प्रारंभ हुआ उन्होंने सारी रणनीति जाकर बाबर को बता दी। इसी वजह से जो है ये कुछ कारण है, इसकी वजह से यहाँ पे राणा सांगा की हार हुई थी। एक बार दोबारा देखो दोस्तों, आपको समझ में आ जाएगा। हम डिस्कस कर रहे हैं खानवा के युद्ध के बारे में। खानवा का युद्ध 17 मार्च 1527 में रूपवास तहसील भरतपुर में हुआ था। रूपवास तहसील गंभीरी नदी के किनारे पे स्थित है। यहां तक आपको कोई कंफ्यूजन? आगे चलो। राणा सांगा वर्सेस बाबर। राणा सांगा का युद्ध बाबर के साथ हुआ। यहाँ पे बाबर ने तमगा कर हटा दिया। तमगा कर जो कि मुसलमानों पर लगता था उस कर को हटा दिया गया। दूसरा, बाबर ने इस युद्ध को जिहाद या धर्म से जोड़ दिया, जिहाद या धर्म की संज्ञा दी। बाबर ने कहा कि आपको युद्ध करना पड़ेगा, ये आपके धर्म के लिए है, ठीक है, ये धर्म युद्ध है। राणा सांगा ने क्या किया, पाती परवन की प्रथा स्टार्ट की। पाती परवन की प्रथा में दूसरे राज्य के राजा महाराजाओं ने युद्ध किया, किसके साथ? राणा सांगा के लिए युद्ध किया, बाबर के साथ। इसमें आए आमेर के पृथ्वीराज कछवा, मेड़ता के रतन सिंह, बिजोलिया के अशोक परमार, बागड़ के महारावल उदय सिंह, बीकानेर के कल्याणमल और मेड़ता से आए वीरमदेव। ठीक है, इस युद्ध में विजय कौन हुआ? विजय हुआ बाबर। इसके अंदर बहुत ज्यादा राणा सांगा के पास सेना बहुत ज्यादा थी, उसके पश्चात भी बाबर जो है विजयी हुआ। बाबर के विजयी होने का रीजन क्या क्या था वो देखो, या फिर राणा सांगा के हारने के क्या क्या कारण थे उसके बारे में एक बार देखें कि बाबर का जो तोपखाना था वो राणा सांगा की सेना पर भारी पड़ा। राणा सांगा के जो सैनिक थे वो तलवारधारी थे, लेकिन बाबर के पास तोपखाना था। बाबर के तीरंदाज ये भी से, जो राणा सांगा की सेना पर भारी पड़े। तुलुगुमा युद्ध पद्धति, ये पद्धति भी बहुत अच्छी थी बाबर के अकॉर्डिंग। बाबर की जिहाद या धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी, वो भी एक जीतने का सबसे बड़ा रीजन था। उसके बाद है सहलदो तंवर का विश्वासघात। जो राणा सांगा के तरफ था सहलदो तंवर, इन्होंने जाकर बाबर को युद्ध शुरू होने से पहले ही सारी रणनीति बता दी थी। तो यह भी राणा सांगा के हारने का एक सबसे बड़ा कारण था। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, जो राणा सांगा थे वो घायल हो गए थे। एक तीर जब उनको जाकर लगी तो वो घायल हो गए, वो मूर्छित हो गए थे। तो इनको यहाँ से बसवा दोसा लेकर गए, बसवा दोसा में इनका इलाज किया गया। कौन लेकर गए? राव मालदेव लेकर गए थे। ठीक है, ये चीज भी पूछा जा सकता है कि इनको बसवा दोसा कौन लेकर गए थे, तो राव मालदेव जी राणा सांगा को बसवा दोसा लेकर गए थे। सांगा की पत्नी कौन थी? कर्मावती हाड़ी रानी। सा, सांगा की पत्नी कौन? कर्मावती हाड़ी रानी थी। इनका पुत्र था विक्रमादित्य और उदय सिंह। कौन था? विक्रमादित्य और उदय सिंह। सांगा की मृत्यु कालपी नामक स्थान पर, कालपी है मध्य प्रदेश में, यहाँ पर हुई थी। इसको राणा सांगा को जहर दे दिया गया था। किसने जहर दिया था? इनके ही जो चूड़ावत सरदार थे, उन सरदारों के द्वारा राणा सांगा को जहर देकर इनकी मृत्यु कर दी गई थी। कहाँ पे? कालपी नामक स्थान पर इनको जहर दिया गया था। ठीक है दोस्तों, अब देखो राणा सांगा जब युद्ध में मूर्छित हो गए थे, किस युद्ध में? खानवा के युद्ध में, तब इन्होंने क्या हुआ कि राव मालदेव जो है राणा सांगा को युद्ध से लेकर कहाँ गए? बसवा दोसा में लेकर गए और बसवा दोसा के अंदर इनका इलाज कराया। क्लियर है? राणा सांगा की जो पत्नी थी कर्मावती, हाड़ी रानी कर्मावती, कर्मावती के दो पुत्र थे विक्रमादित्य और उदय सिंह।
ठीक है, नहीं, विक्रमादित्य और उदय सिंह ये राणा सांगा के पुत्र हैं। राणा सांगा की मृत्यु कहाँ हुई? कालपी नामक स्थान पर हुई। कालपी में जहर दे दिया गया था। कालपी में क्या दिया गया? जहर दिया गया। किसके द्वारा? सेना के द्वारा। किसको? राणा सांगा को। बताओ दोस्तों, कोई कंफ्यूजन यहां तक क्लियर है? चलो आगे। तो राणा सांगा की छतरी कहाँ पे है? राणा सांगा की छतरी है मांडलगढ़ भीलवाड़ा के अंदर बत्तीस खंभों की छतरी है। तो फिर क्या हुआ कि ये जो थे, ये सरदार जो थे, इन्होंने जो अंतिम संस्कार है राणा सांगा का मांडलगढ़ भीलवाड़ा के अंदर किया और मांडलगढ़ भीलवाड़ा में बत्तीस खंभों की छतरी बनाई। कितने? बत्तीस खंभों की यहाँ पे छतरी बनाई गई दोस्तों। ठीक है, यस। अब हम डिस्कस करेंगे फ्रेंड्स उदय सिंह के बारे में। ठीक है, उदय सिंह, राणा सांगा के पुत्र उदय सिंह। बट राणा सांगा के बारे में कोई कंफ्यूजन तो नहीं होना चाहिए दोस्तों, आपको मैंने एकदम क्लियर करके पढ़ाया है जिससे कि आपको सारी चीजें एकदम क्लियर हो जाए। राणा सांगा की छतरी कहाँ पे है? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में बत्तीस खंभों की छतरी है। अब हम बात कर रहे हैं उदय सिंह की। उदय सिंह पंद्रह सौ सैंतीस से लेकर पंद्रह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ सैंतीस से लेकर पंद्रह सौ बहत्तर तक। इनके सेनापति कौन थे? जयमल और फत्ता इनके सेनापति थे। और जयमल के भतीजे कौन हैं? वीर कल्लाजी, जिनको शेषनाग का अवतार या चार हाथों वाले देवता के रूप में पूजा जाता है। चार हाथों वाले लोक देवता कौन? वीर कल्लाजी। तो हम बात कर रहे हैं उदय सिंह की, जिन्होंने उदयपुर शहर की स्थापना की थी। इनके दो सेनापति थे, जयमल और फत्ता। जयमल के जो भतीजे हैं वो है वीर कल्लाजी, जिनको शेषनाग का अवतार या क्या कहते हैं चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में पूजनीय है। इनके सामने जो शासक आए मुगल शासक, वो थे अकबर। अकबर ने आक्रमण किया पंद्रह सौ सड़सठ से लेकर अड़सठ तक। पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में मुगल शासक अकबर ने जो है यहाँ पे आक्रमण किया मेवाड़ में। जब मेवाड़ में आक्रमण किया तो उदय सिंह जो थे वो गोगुंदा चले गए और अपनी जिम्मेदारी जयमल व फत्ता को सौंप कर कहाँ चले गए? गोगुंदा चले गए। ठीक है, तो आप देख रहे हो दोस्तों, जो उदय सिंह जो थे इन्होंने अकबर से युद्ध नहीं किया और यह गोगुंदा चले गए और अपनी जिम्मेदारी जो अपने इनके सेनापति थे जयमल और फत्ता को सौंप दिया।
अब यहाँ पर जयमल और फत्ता ने क्या किया, केसरिया हुआ और इनकी जो पत्नी थी जयमल की पत्नी फूल कंवर, इन्होंने यहाँ पे जोहर किया। तो इस तरह से यह मेवाड़ का तीसरा साका कहलाता है, तीसरा और अंतिम साका। यह मेवाड़ का तीसरा और अंतिम साका कहलाता है दोस्तों। कब हुआ? पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के अंदर मेवाड़ का प्रथम साका हुआ था। तेरह सौ तीन में रावल रतन सिंह ने यहाँ पे केसरिया किया था और जौहर पद्मिनी ने किया था, पद्मावती ने किया था दोस्तों। और युद्ध हुआ था अलाउद्दीन खिलजी के साथ। अलाउद्दीन खिलजी ने उस ये, ये, जब इसमें चित्तौड़गढ़ पर अधिकार कर लिया था तो उसका नाम बदलकर खिजराबाद रख दिया था और अपने पुत्र खिजर खां को सौंप दिया था। ठीक है दोस्तों, इसके साथ एक चीज ये भी ध्यान रखना कि चित्तौड़गढ़ उसके बाद जो है अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पे कत्ले आलम का संदेश भी निकाला था, जिससे बहुत सारे लोगों की यहाँ पे मृत्यु भी हो गई थी। ठीक है, अभी हम बात कर रहे हैं दोस्तों अकबर के बारे में। उदय सिंह जो थे उनका शासनकाल है पंद्रह सौ सैंतीस से लेकर पंद्रह सौ बहत्तर तक। इनके सेनापति थे जयमल और फत्ता, और जयमल के भतीजे कौन थे? वीर कल्ला जी, जिनको चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में पूजा जाता है। मुगल शासक कौन है? अकबर। अकबर ने यहाँ पर आक्रमण कब किया? पंद्रह सौ सड़सठ और अड़सठ में। यहाँ पर क्या हुआ, उदय सिंह तो गोगुंदा चले गए और अपनी जिम्मेदारी जयमल और फत्ता को सौंप कर चले गए। जयमल और फत्ता ने यहाँ पे बहुत समय तक वीरता दिखाई। जब बाद में इन्होंने देखा कि अब और कुछ नहीं हो सकता तो इन्होंने केसरिया किया। किसने? जयमल और फत्ता ने। और जयमल की जो पत्नी थी फूल कंवर, फूल कंवर द्वारा यहाँ पे जोहर किया गया। इसी तरह से यह पूरा साका हुआ। यह मेवाड़ का तीसरा और अंतिम साका कहलाता है। मेवाड़ का यह तीसरा और अंतिम साका। अकबर जो है वह जयमल और फत्ता से बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ। उनकी वीरता से प्रभावित होकर आगरा के किले के सामने गजारूढ़ प्रतिमा लगाई थी। जयमल और फत्ता की आगरा के किले के सामने अकबर द्वारा गजारूढ़ प्रतिमा लगाई गई। वीर कल्ला जी ने जयमल को कंधे में बैठाकर युद्ध किया था, इसलिए वीर कल्ला जी को शेषनाग का अवतार व चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में पूजते हैं। बताओ, एकदम क्लियरली सिंपल लैंग्वेज में लिख के मैं आपको पढ़ा रहा हूं दोस्तों, आपके माइंड में ये सारी चीजें मैं उतारना चाहता हूं। देखो क्या हुआ, केसरिया किसने किया? जयमल और फत्ता ने केसरिया किया, उनकी पत्नी फूल कंवर ने जोहर किया। ये हुआ पूरा साका, और ये साका मेवाड़ का तीसरा व अंतिम साका कहलाया।
आ, इस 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 युद्ध में क्या हुआ, अकबर ने जब जयमल और फत्ता की वीरता देखी तो उससे प्रभावित हुआ और अकबर ने आगरा के किले के सामने जयमल और फत्ता की क्या की, गजारूढ़ प्रतिमा स्थापित की। वीर कल्ला जी ने जयमल को कंधे में उठा रखा था और भी और उसके बाद भी युद्ध कर रहे थे, इसलिए ही वीर कल्ला जी को चार हाथों वाले देवता या फिर चार हाथों वाले लोक देवता या फिर शेषनाग का अवतार माना गया है। बीकानेर के जो शासक है राय सिंह, राय सिंह द्वारा भी जूनागढ़ दुर्ग जो है बीकानेर का, उसमें सूरज पोल प्रवेश द्वार पर, सूरज पोल प्रवेश द्वार पर जयमल और फत्ता की गजारूढ़ प्रतिमा बनाई गई है। बीकानेर के जो शासक थे कौन, राय सिंह। राय सिंह द्वारा भी बीकानेर का जो गढ़ है जूनागढ़, यहाँ पे सूरज पोल प्रवेश द्वार पर जगमाल राय ये जगमाल व फत्ता की, ठीक है, यहाँ पर भी जयमल और फत्ता की जो है गजारूढ़ प्रतिमा बनाई गई है दोस्तों। क्लियर है? चलो आगे। गोगुंदा में 28 फरवरी 1572 में होली के दिन उदय सिंह का देहांत हो गया। कब हुआ? गोगुंदा में 28 फरवरी 1972 में होली के दिन उदय सिंह का देहांत हो गया। और उदय सिंह की जो पत्नी है उनका, उनके बारे में देखो, उदय सिंह की तीन पत्नियां थी, सज्जाबाई, धीरबाई और जेवंताबाई। ठीक है, उदय सिंह की कितनी पत्नियां थी? तीन, सज्जाबाई, धीरबाई और जेवंताबाई। जो इनका प्रतापी पुत्र था वो था महाराणा प्रताप, ये इनका ज्येष्ठ पुत्र था, इन्हीं का राज्याभिषेक होना चाहिए था। लेकिन क्या हुआ दोस्तों, जो ये धीरबाई थी ये उदय सिंह की प्रिय पत्नी थी। इन्होंने वचन दिया था कि हम जो है जगमाल जी का ही राज्याभिषेक करेंगे। तो जैसे ही इनका अंतिम संस्कार हो रहा था उदय सिंह का, उसके पीछे से जगमाल का यहाँ पे राज्याभिषेक हो गया। लेकिन क्या हुआ, जो सरदार थे वो सरदार इनसे गुस्सा हो गए, गांव के लोग गुस्सा हो गए, सेना गुस्सा हो गई। उन्होंने क्या किया, जैसे ही ये सब देखा, उन, वो जैसे ही अंतिम संस्कार करके पहुंचे वहां पे प्रताप का राज्याभिषेक करा दिया गया। ठीक है, प्रताप का राज्याभिषेक जबरदस्ती करा दिया गया। जगमाल से तलवार छीन ली गई और उनका मुकुट भी छीन लिया गया। और इसमें साथ किसने दिया? अखेराज। अखेराज कौन थे? अखेराज सोनगरा जेवंताबाई के पिता थे और किशनदास चूड़ावत ने साथ दिया था।
<coughs> बताओ दोस्तों, कोई कंफ्यूजन है आपको तो एक बार और पढ़ा देता हूं। क्या हुआ, उदय सिंह गोगुंदा चले गए और जयमल फत्ता को जिम्मेदारी दी गई। जयमल फत्ता ने यहाँ पे केसरिया और उनकी पत्नी फूल कंवर ने क्या किया, जोहर किया। यह मेवाड़ का तीसरा व अंतिम साका कहलाया। इसमें क्या हुआ, गजारूढ़ प्रतिमा कहाँ कहाँ बनी हुई है जयमल फत्ता की? एक तो आगरा के किले के सामने अकबर द्वारा बनाया गया, एक जूनागढ़ में बीकानेर के शासक राय सिंह द्वारा बनाया गया। क्लियर। फिर देखो, गोगुंदा में 8 फरवरी 1572 में होली के दिन उदय सिंह का देहांत हो गया और देहांत होने के बाद उदय सिंह की जो छतरी है वो गोगुंदा के अंदर ही स्थापित की गई। दोस्तों, उदय सिंह की तीन पत्नियां थी, सज्जाबाई, धीरबाई और जयवंताबाई। सज्जाबाई जो जयवंताबाई थी उनके उनका पुत्र था राणा प्रताप, महाराणा प्रताप। और महाराणा प्रताप एक ज्येष्ठ एंड प्रतापी शासक था, लेकिन जो उदय सिंह की प्रिय पत्नी थी वो थी धीरबाई, उसका पुत्र था जगमाल। जगमाल को पीछे से क्या किया, जब ये इनका अंतिम संस्कार करने सब गए हुए थे तो पीछे से जगमाल का राज्याभिषेक करा दिया गया। लेकिन जब वापस महाराणा प्रताप आए और उनकी प्रजा और उनके सरदार जब आए तो सरदारों ने जबरदस्ती महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक किया और जो है जगमाल से तलवार और मुकुट छीन लिया। इसमें जो साथ दिया था वो अखेरा सोनगरा, जो कि जयवंताबाई के पिता थे, और कृष्णदास चूड़ावत ने इनका साथ दिया। अब हम बात करेंगे दोस्तों महाराणा प्रताप के बारे में। महाराणा प्रताप 1572 से लेकर 1597 तक शासन किया। कब से? 1572 से 1597 तक। इनका जन्म हुआ था 9 मई 1540 में। कब हुआ? 9 मई 1540 के अंदर। बादल महल कहाँ पे है? कटारगढ़ में। और कटारगढ़ कहाँ है? कुंभलगढ़ में। इनका जन्म जो है बादल महल में हुआ था। बादल महल है कटारगढ़ में और कटारगढ़ कहाँ पे है? कुंभलगढ़ में। ठीक है, यहाँ पे महाराणा प्रताप का जन्म 9 मई 1540 में हुआ। महाराणा प्रताप को उपाधि वीर शिरोमणि की दी गई थी। किसकी उपाधि दी गई? वीर शिरोमणि की। इनका राज्याभिषेक गोगुंदा में हुआ। कमर पर शाही तलवार किसने बांधी? कृष्णदास चूड़ावत द्वारा कमर पर शाही तलवार बांधी गई। महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी जो कि राजसमंद में है, ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है दोस्तों।
एक बार इतनी सी चीजें याद करा दूं पहले मैं आपको, फिर आगे चलेंगे। महाराणा प्रताप का शासनकाल 1572 से लेकर 1597 तक। इनका जन्म 9 मई 1540 में हुआ। ठीक है, बादल महल कटारगढ़ कुंभलगढ़ के अंदर इनका जन्म हुआ था। इनको उपाधि दी गई वीर शिरोमणि की। किसकी? वीर शिरोमणि की उपाधि दी गई। राजसमंद गोगुंदा में इनका राज्याभिषेक हुआ। कहां पे? गोगुंदा में इनका राज्याभिषेक हुआ। कमर पर शाही तलवार किसने बांधी? कृष्णदास चूड़ावत द्वारा कमर पर शाही तलवार बांधी गई। महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी राजसमंद में जो स्थित है, ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है दोस्तों। ठीक है, बचपन का नाम इनका था कीका। क्या नाम था? कीका। 32 वर्ष की आयु में मेवाड़ के शासक बने 1572 के अंदर। ठीक है, 32 वर्ष की आयु में मेवाड़ के शासक बने थे। इनका राज्याभिषेक दो बार हुआ था, एक तो हुआ था गोगुंदा के अंदर और दूसरा हुआ था विधिवत रूप से कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर। इन्होंने दो राजधानी बनाई थी, एक तो बनाई थी, पहली राजधानी थी इनकी कुंभलगढ़ दुर्ग और दूसरा था इनका चावंड। पहली राजधानी थी कुंभलगढ़ और दूसरा दूसरी राजधानी थी इनकी चावंड थी दोस्तों। ठीक है, कोई कंफ्यूजन? देखो मैं आपको पढ़ा देता हूं दोबारा से। महाराणा प्रताप, महाराणा प्रताप का जो शासनकाल है वो है 1572 से लेकर 1597 तक। इनका जन्म जो है कब हुआ था दोस्तों? इनका जन्म हुआ था 9 मई 1540 में और कहाँ हुआ था? बादल महल कटारगढ़ में हुआ था। बादल महल कटारगढ़ कुंभलगढ़ के अंदर है, वहां पे इनका जन्म हुआ। इनको वीर शिरोमणि की उपाधि दी गई। राज्याभिषेक इनका गोगुंदा में हुआ था। ठीक है, कमर पर शाही तलवार किसने बांधी थी? कृष्णदास चूड़ावत द्वारा कमर पर शाही तलवार बांधी गई थी। महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी के अंदर जो कि राजसमंद में स्थित है, ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है। बचपन का नाम इनका था कीका और 32 वर्ष की आयु में मेवाड़ के शासक बने। 1572 में यह मेवाड़ के शासक बन गए थे। इनका राज्याभिषेक दो बार किया गया था, एक तो हुआ था गोगुंदा के अंदर और दूसरा हुआ था कुंभलगढ़ के अंदर। इनकी जो राजधानी थी, इन्होंने दो राजधानी बनाई, एक तो कुंभलगढ़ दुर्ग को और दूसरा बनाया था चावंड को। इनके बारे में और भी जानकारी है दोस्तों, उनका हम कल अध्ययन करेंगे। पूरा detail में हम महाराणा प्रताप के ऊपर अध्ययन करेंगे। आज हमने राणा सांगा के ऊपर पूरा detail main adhyyan किया है। ठीक है, अगर आप बोलते हो तो मैं आपको एक बार क्विक रिव्यू करा देता हूं दोस्तों, जिससे कि आपको चीजें और अच्छे से याद हो जाएगी। ठीक है, चलो हमने आज डिस्कस किया कुंभा के पुत्र रायमल के बारे में। किसके बारे में? रायमल के बारे में। जो रायमल था उनका शासनकाल 1471 से 1519 तक था। इन्होंने एकलिंगनाथ जी के मंदिर का पूर्ण निर्माण कराया था। रायमल के चार पुत्र पृथ्वीराज सिसोदिया, जय सिंह, जयदेव और सांगा। इनकी एक पुत्री थी आनंदीबाई, जिसका विवाह जगमाल देवड़ा सिरोही के शासक के साथ हुआ। इन चारों ने जब एक संत के पास गए, अपनी भविष्यवाणी करवाई, तो पता चला कि राजयोग तो केवल राणा सांगा के पास है, जो कि सबसे छोटे पुत्र हैं। तो पृथ्वीराज सिसोदिया ने गुस्से में राणा सांगा की एक आंख फोड़ दी। राणा सांगा अजमेर के जंगल में निवास करने के लिए चले गए, क्योंकि वो डर गए थे अपने भैया से, भाई से, और मेवाड़ का त्याग कर दिया। ठीक है, आगे देखो, पृथ्वीराज सिसोदिया को ही मेवाड़ में उड़ना राजकुमार के नाम से जाना जाता है। पृथ्वीराज सिसोदिया की पत्नी थी ताराबाई। इन्होंने अपनी पत्नी की स्मृति में अजय मेरू दुर्ग, जो कि अजमेर में है, उसके परकोटे का और उसका मरम्मत करवाया था, इसलिए उस दुर्ग का इन्होंने नाम तारागढ़ रख दिया। क्लियर है? आगे चलो। पृथ्वीराज सिसोदिया को उड़ना राजकुमार कहा जाता है। पृथ्वीराज सिसोदिया को उनके खुद के बहनोई जगमाल देवड़ा द्वारा जहर दिया गया। पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी कुंभलगढ़ दुर्ग में है। क्लियर है? अब हम बात करेंगे राणा सांगा। राणा सांगा का ही नाम है संग्राम सिंह। इनका शासन 1509 से लेकर 1528 तक। जन्म इनका 12 अप्रैल 1481 के अंदर। आरंभ में जो है ये सिसोदिया, पृथ्वीराज सिसोदिया से डर गए और अजमेर के जंगलों में निवास करने लगे। इनका संरक्षण करमचंद पवार द्वारा किया गया। जब ये शासक बने तो इन्होंने करमचंद पवार को रावल की उपाधि दी थी दोस्तों। ठीक है, आगे चलो। सांगा को एक भगन अंश की संज्ञा किसने दी? कर्नल जेम्स टोड ने। हिंदू पति की उपाधि किसने दी? इतिहासकारों ने। सैनिक अभियान हुआ, मालवा पे विजय महमूद खिलजी खिलजी ने आक्रमण किया और गुजरात पर विजय मुजफ्फर शाह का आक्रमण था। गागरोन युद्ध, जब इन दोनों ने साथ में युद्ध किया, उसके बाद इब्राहिम के साथ युद्ध, इब्राहिम लोदी के साथ खातोली का युद्ध और बाड़ी का युद्ध, फिर इन्होंने बाबर के साथ युद्ध किया, बयाना का युद्ध और खानवा का युद्ध। देखो, पहला युद्ध था इनका गुजरात पर विजय, गागरोन झालावाड़ का युद्ध जो था, राणा सांगा की विजय हुई। ईडर राज्य का विवाद, ईडर राज्य की विवाद के कारण यह युद्ध किया गया था। यहाँ के शासक बनाए गए रायमल को। मालवा और गुजरात की संयुक्त सेना ने गागरोन दुर्ग पर जो है आक्रमण किया, लेकिन जो राणा सांगा है, राणा सांगा ने इनको पराजित किया और विजय हुए राणा सांगा। इब्राहिम लोदी वर्सेस राणा सांगा, खातोली का युद्ध 1517 से लेकर 1517 में खातोली एक बूंदी रियासत में थी और स्वतंत्रता के बाद यह कोटा रियासत में आ गई।
धौलपुर या बाड़ी का युद्ध, इसमें भी विजय कौन हुआ? राणा सांगा। कब हुआ ये युद्ध? 1518 में। इब्राहिम लोदी राणा सांगा की शक्ति से भयभीत हो गया। बाबर एवं सांगा, बाबर वर्सेस सांगा का युद्ध, बयाना का युद्ध 16 फरवरी 1527 में हुआ। बाबर व राणा सांगा की सेना के मध्य युद्ध हुआ और राणा सांगा विजय हुए। दूसरा युद्ध खानवा का युद्ध इब्राहिम लोदी सॉरी बाबर और राणा सांगा के मध्य 17 मार्च 1527 में रूपवास तहसील भरतपुर में गंभीरी नदी के किनारे स्थित है। राणा सांगा वर्सेस बाबर। बाबर ने यहाँ पे क्या किया? तमगा कर हटा दिया जो कि मुसलमानों पर लगता था, और इस युद्ध को जिहाद या धर्म युद्ध की संज्ञा दी। राणा सांगा ने पाती परवन प्रथा स्टार्ट की थी। राणा सांगा का सहयोग करने के लिए पृथ्वीराज कछवा आमेर से आए, रतन सिंह मेड़ता से आए, अशोक परमार बिजोलिया से आए, महारावल उदय सिंह वागड़ से आए, कल्याणमल बीकानेर से आए और वीरमदेव मेड़ता से आए थे। इस युद्ध में विजय कौन हुआ? बाबर विजय हुआ। सांगा के हारने का कारण क्या क्या था दोस्तों? बाबर का तोपखाना, बाबर के तीरंदाज, तुलुगुमा युद्ध पद्धति और बाबर की जो जिहाद की संज्ञा या धर्म युद्ध की संज्ञा दी थी वो, और एक था सहलदो पवार। सहलदो पवार के कारण सहलदो पवार राणा सांगा के साइड था, लेकिन युद्ध शुरू होने से पहले ही सारी रणनीति बाबर को जाके बता दी। इसके बाद जब यहाँ पे बाबर ये राणा सांगा घायल हो गए, मूर्छित हो गए, तो इनको बसवा दौसा में लेके जाया गया, ठीक है। और कौन लेके गया इनको? राव मालदेव लेकर गए। सांगा की पत्नी कर्मावती, हाड़ी रानी, इनके जो पुत्र थे विक्रमादित्य और उदय सिंह। राणा सांगा की मृत्यु कालपी एमपी के अंदर सरदार चूड़ावतों द्वारा इनको यहाँ पे जहर देकर मार दिया गया था। राणा सांगा की छतरी कहाँ पे है? मांडलगढ़ भीलवाड़ा में 32 खंभों की छतरी है। अब शासक बनते हैं उदय सिंह। उदय सिंह जो है 1537 से लेकर 1572 तक। इनके दो सेनापति जयमल और फत्ता, और जयमल के भतीजे कौन हैं? वीर कल्लाजी। मुगल शासक अकबर ने 1567-68 में युद्ध किया। जब युद्ध हो रहा था तो उदय सिंह ने गोगुंदा चले गए थे। उदय सिंह गोगुंदा चले गए और अपनी जिम्मेदारी जयमल और फत्ता को सौंप कर चले गए। जयमल और फत्ता ने बहुत समय तक युद्ध किया। उसके बाद जयमल ने और फत्ता ने यहाँ पे केसरिया किया और जयमल की पत्नी फूल कंवर ने यहाँ पे साका किया। यह मेवाड़ का तीसरा व अंतिम साका कहलाया। आगरा के किले के सामने अकबर ने जयमल व फत्ता की गजारूढ़ प्रतिमा बनाई क्योंकि वह इन दोनों से प्रभावित हो गए थे। वीर कल्ला जी ने जगमल को जगमाल को जगमल को कंधे में बैठाकर युद्ध किया, इसलिए ही वीर कल्ला जी को शेषनाग का अवतार या चार हाथों वाले लोक देवता माना जाता है। बीकानेर के शासक राय सिंह ने भी जूनागढ़ में सूरज पोल प्रवेश द्वार पर गजारूढ़ प्रतिमा बनाई थी। गोगुंदा में 28 फरवरी 1572 में होली के दिन उदय सिंह की मृत्यु हो गई थी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद सज्जा उदय सिंह की पत्नी थी सज्जाबाई, जिनका पुत्र था शक्ति सिंह, धीरबाई जिनका पुत्र था जगमाल और जेवंताबाई जिनका पुत्र था महाराणा प्रताप। सबसे ज्येष्ठ पुत्र थे महाराणा प्रताप, तो शासक भी महाराणा प्रताप को बनना चाहिए था और वैसे भी वो बहुत ज्यादा प्रतापी थे। लेकिन क्या हुआ, पीछे से जब उदय सिंह का अंतिम संस्कार हो रहा था तो जगमाल को क्या बना दिया, शासक बना दिया गया। लेकिन जब वापस ये अंतिम संस्कार कर कर आए तो यहाँ के सरदार, सेना, प्रजा ने जबरदस्ती महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कराया। इसमें साथ जयवंताबाई के पिता अखेरा सोनगरा ने दिया और किशनदास चूड़ावत ने सबसे ज्यादा इनका साथ दिया। महाराणा प्रताप 1572 से लेकर पंद्रह तक शासन किया। इनका जन्म 9 मई 1540 में बादल महल कुंभलगढ़ कटारगढ़ में हुआ था। इनको उपाधि वीर शिरोमणि की उपाधि दी जाती है। राज्याभिषेक गोगुंदा में हुआ। कमर पर शाही तलवार किसने बांधी? कृष्णदास चूड़ावत द्वारा बांधी गई। महाराणा प्रताप की जयंती हल्दी घाटी राजसमंद में ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को मनाई जाती है। बचपन का नाम है इनका कीका। 32 वर्ष की आयु में पंद्रह में मेवाड़ के शासक बने। राज्याभिषेक इनका दो बार हुआ था, गोगुंदा में और कुंभलगढ़ में, विधिवत रूप से कुंभलगढ़ में। उसके बाद राजधानी इन्होंने दो बनाई, पहले कुंभलगढ़ को और उसके बाद चावंड को। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हम इसको क्लोज करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ बने रहे दोस्तों। हम आगे बहुत सारी चीजों पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, thank you friend, have a nice day, bye bye.